हेलो स्टूडेंट, मैं RCI education hub Bansur Alwar में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज आपको मैं आरसीआई एजुकेशन हब के ऑनलाइन ऐप के बारे में बताने जा रही हूँ, जिससे कि आप घर बैठे आराम से ऑनलाइन क्लास ले सकते हैं। जिसके लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना होगा। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको RCI Bansur Alwar सर्च करके उसे डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद आपको उसे ओपन करना होगा। स्टूडेंट्स, मैंने ये ऐप्स पहले से ही डाउनलोड कर रखा है, इसलिए मैं डायरेक्ट इसे ओपन करूँगी। ओपन करने के बाद आपके पास ये एक नंबर मांगेगा। वो नंबर आपको आपके जब आपने फॉर्म फिलअप किया होगा तब आपने अपने फॉर्म में लिखा होगा, वही नंबर आपको इसमें डालना है, जिससे कि आप आसानी से स्टडी मटेरियल ले सकें। अगर इस नंबर की जानकारी आपको नहीं है तो आप अपने आरसीआई एजुकेशन हब में जाएं और इस नंबर को पता करें और इसे इस पता करने के बाद इस नंबर को इसमें फिलअप करें और इसे वेरीफाई करें। जैसे कि आपके सामने मैंने नंबर डाला है और इसे प्रोसीड किया है। प्रोसीड करने के बाद इसके बाद इसमें आपके सामने ओटीपी मांगेगा। जो नंबर आपने इसमें डाला होगा उसी नंबर पर ओटीपी आएगा और वो ओटीपी आपको इसमें डालना है। मैंने ओटीपी इसमें डाल दिया है और इसे वेरीफाई कर दिया है। जैसे ही आप इसे वेरीफाई करते हैं आपके सामने स्क्रीन ओपन होगी। स्क्रीन ओपन होने के बाद आपके पास स्क्रीन में नीचे की साइड पर चार ऑप्शन होंगे, जिसमें से आपको बैचेस ऑप्शन पर क्लिक करना है। बैचेस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं वैसे ही आपके सामने आपकी क्लास आ जाती है और क्लास आते ही आपको क्लास पर क्लिक करना है। क्लास पर क्लिक करने के बाद में आपके पास एक स्क्रीन ओपन होती है। स्क्रीन ओपन करते ही आपके पास ऊपर की साइड पर कुछ ऑप्शन आते हैं, जिसमें कि वीडियो, live live class, test वगैरह, स्टडी मटेरियल वगैरह। तो आपको वीडियो देखने के लिए आपको वीडियो पर क्लिक करना होगा और live क्लास लेने के लिए live क्लास पर क्लिक करना होगा। स्टडी मटेरियल के लिए आपको स्टडी मटेरियल पर क्लिक करना होगा। और जैसे कि आपको कोई होमवर्क वगैरह मिलता है, असाइनमेंट मिलता है, तो उसके लिए आपको असाइनमेंट पर जाना होगा। असाइनमेंट पर आप जाते हो वैसे ही आपके पास टीचर द्वारा भेजे गए होमवर्क आपको मिलेंगे और उस होमवर्क को आप डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद उसे आपके नोटबुक वगैरह में लिखें। लिखने के बाद उसे आप अपने आंसर को लिख करके उसकी पीडीएफ बना सकते हैं या फिर इमेज बना सकते हैं। तो आपको पीडीएफ बनाकर आपको जमा करवाना तो उसके लिए आपको असाइनमेंट के अंदर ही डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आएगा, डॉक्यूमेंट में सबमिट करें। और अगर आपने उसे फ़ोटो के के रूप में तैयार करा है तो आप उसे इमेज में सबमिट करें। सबमिट करने के बाद आप बाहर जाएं। बाहर जाने के बाद अगर आप किसी टीचर से कुछ आंसर, क्वेश्चन, किसी भी चीज़ की आपको जानकारी चाहिए तो आप बाहर जाएं। बाहर जाने के बाद में आपके पास जैसे कि स्क्रीन पर चार ऑप्शन होंगे, बैचेस, चैट, प्रोफाइल, होम। तो आपको चैट ऑप्शन पर क्लिक करना है। चैट पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपके पास दो ऑप्शन आएंगे, जिसमें आपका एक RCI education hub Bansur लिखा होगा, दूसरे पर आपकी क्लास लिखी होगी। तो आपको क्लास पर क्लिक करना है और अपने टीचर से आप आराम से बात कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको कुछ इसमें समझ में नहीं आता है अपने ऑनलाइन ऐप में, तो आप, आप अपना एक स्कूल का नंबर है जिस पर आप बात कर सकते हैं और आपकी जानकारी ले सकते हैं। वो नंबर ये है nine zero one four double five double eight one. तो इसी नंबर पर आप बात कर सकते हैं और अपने ऐप्स ना समझ आता है, नहीं समझ आता है अब अगर आपको, तो उस ऐप्स को आप समझ सकते हैं। धन्यवाद।